डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है। और अपने इसी अनभव और एक्सपटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आये हैं एक स्टेट अफ दियार्ट डाइग्नॉस्टिक सेंटर, बढ़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए, हमने एक हाइटेक ऑडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है डेसला इमेजरिंग अन डाइग्नॉस्टिक सेंटर करने का आश्वर्षन दिया, प्रभारी मंत्री द्रहंपाल सिंग ने कहा कि इस तरह है कि संपूर्ण पुलिस वे परशाशनिक अमले के साथ पहुँचे थे दरसल दो दिन पूर जाकिर कलोनी में तीन मंजला मकान बरशात के चलते गिर गया था इसमें एक ही परिवार के दस लोगों की मौत हो गई है हाथ सके वर्थ वहाँ 15 लोग मजूद थे अज दुफैर प्रुभारी मंत्री द्रहनपाल सिंग जाकिर कलोनी पहुँचे थे फस्टबाइड डॉट टीवी के कैमरे ने इन पलों को कुछ इस तरह से कैद किया देखिए पेडित परिजनों से मुलाकात के बाद प्रुभारी मंत्री ने मीडिया से यह कहा परिवारों से आप मिलें क्या पूरी डिमार्डिंग की रही है क्या बाद चीद हुई है क्या आपने कोश्रागरी सब्सक्राइब देखे यह बहुत दर्टनाक और दुरुभा के पूर गटना है लोग सो रहे थे उन्हें पता ही नहीं कैसी दैवी आपदा आ जाएगी आया हूँ और इसको जितने भी अनुमन से ज्यादा स्विधा देने का काप करेंगे इनके जीविका का भी उपारजन का भी प्रवन करेंगे और रहने का पूरा इंतजाम करेंगे इस से पूर कॉंग्रेस के साहरनपूर के संसद इम्रान मसूद तमाम कॉंग्रेसियों के साथ वहाँ पहुचे थे देखिए और गोड़े का बच्चा यहां बद्दू आ रही है तो इसके नीचे गाए है अभी सब लोग निकालेंगे वह इस दोग लगए निकालेंगे सारी चीजों को देख करें कि यह लोग बहुत से काम करेंगे निकालेंगा परिशांटी है देखे बहुत दुखा दात्सा है और पूरा का पूरा परिवार तबाहो गया उनकी भैसे ही चले गई घर पे ऐसा भी नहीं बचा के तहीं एक ऐसा हो के आप अपना सर भी चुपा लें बहुत गरीग परिवारें सब कुछ तबाहो गया तो अभी आज हमाए और मैं बात कर दो कि इनका आशियाना बन जाए सारी भैसे मर गई जो कमाई का जरिया था वो खतम हो गया परिवार खतम हो गया और यह लोग जो बचे है वो इतने दर्द में जो ऑस्पिटल में उनकी वीस्तिती बहुत अच्छी नहीं है तो हमारा तो यह है कि हम जितनी मदद हो सके इनक कर रेका कि अचाते हैं असरुकार से कि इतना एंको रूजजार का कुई सादन हो उपलब्द हो जाए इनका जो बैसे मर गए इनकी इपल तूा मिल जिए इक को चारुभारण तो किस तरह से एक घटके में इनका सब कुछ तबाह हो गया तो बहुत तो वह चीजे तो वापस सब लोग मिलकर के इनके रोजी रोटी का और इनका अशियानी का इंतिजा में बहुत कम है कितना मिलना चाहिए वो तो एक मिश्या अलग है लेकिन बहुत कम है सरकार को भी सानभूर की पूर्वक विचार करना चाहिए एक परिवार के 10 लोगों का एकड़म चले जाना कि एकड़म इस तरीके से आबदा पड़ जाना आबदा का कामी सरकार का है कि अगर कोई आपदा है तो उसमें जो हम सायता कर सके यह कामी तो सरकार का है तो सब करेंगे हम करेंगे जो कर सकते होंगे हम करेंगे जो कर सकते होंगे हमने यहीं क्या कहना है आपका इसमें पड़ा तो आपशोचाहा नेधी कारण विए अपोगें की उक दपालने यो जय फोह देखा घो घोए्युंस अजयता लोस का पता करो कि तो उसके बाद तो फीडिय करिवार हैं हम तो आज पहत कुछ हो आदर ने कुछ और ने पूचना गया है तो भारी बशाद कारान नहीं जो आंपका में तो इसके लिए हम परकासर के मातल से भी और अजने पूपर में सब्सक्राइब करें अजमार इस अपडेट में फिलाल इतना ही आप देखतेरी आप फासबाइट टीवी नमस्कार कर दो